हाय एवरीवन, आप सब कैसे हैं? Hope you all are fine. मैं हूं Anjali vlogger Anjali चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपके लिए लेके आई हूँ singhade की एक और रेसिपी, singhade ki sabzi. तो ये एक किलो सिंघाड़े हैं जिसे मैंने बॉईल कर लिया है, दो से तीन सीटी लगा ली है कुकर के अंदर पानी डाल के, और इस तरीके से इसे ठंडा होके छील लेंगे। देखिए सबको चिक्कल को इस तरीके से चिक्कल हटा देंगे और ये सारे सिंघाड़े मैंने एक किलो छील लिए हैं पूरे के पूरे। तो ये बहुत ही बढ़िया से दो विसल में आराम से हो गए थे। यहाँ पे कढ़ाई में मैंने जो है चार चम्मच देसी घी में एक चम्मच जीरा, हींग थोड़ी सी और थोड़ी सी हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, सारी चीज़ें डाल के, और ये मैंने तीन टमाटर का और एक हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया और उसे इसमें डाल दिया है। देखिए इस पेस्ट को जब तक पकाना है जब तक ये ऑयल ना छोड़ दे, जितना भी इसमें हमने घी डाला है वो ऊपर ना आ जाए। बीच बीच में ढकते रहेंगे और पकाते रहेंगे, फिर ढक देंगे, फिर पका लेंगे। इस तरीके से जो है इसे दो तीन चार मिनट आपको लग जाएँगे। देखिए इस तरीके से जैसे ही लगे ना कि हाँ ये देखिए मसाला ना बनता हुआ दिख रहा है हमें, इस तरीके से इकट्ठा हो रहा है मसाला और यहाँ पे घी भी छोड़ रहा है, यानी हमारा मसाला रेडी है। तो सिंघाड़ा ज़रूर खाना चाहिए, बहुत अच्छी चीज़ होती है सिंघाड़ा, और उसके अलग अलग तरीके से आप उसे बना सकते हो। ऐसे कच्चा भी खा सकते हो, बढ़िया लगता है। तो देखिए ये जो है ऑयल जो है यहाँ पे रिलीज़ हो गया इस तरीके से। देखिए मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है। मैं बहुत ही कम मसालों में इसे बना रही हूँ, आप चाहो तो और भी गरम मसाला वगैरह डाल सकते हो, सूखा धनिया पाउडर डाल सकते हो या कोई सब्जी मसाला डाल सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। तो इस तरीके से मैंने सारा मसाला तैयार कर लिया है और यहाँ पे ये हम डाल देंगे इसमें सिंघाड़े, क्योंकि सिंघाड़े मैंने पहले ही बॉईल कर लिए थे तो इसे ज़्यादा देर लगेगी नहीं पकने में, मुश्किल से पाँच मिनट और लगेंगे बस। अच्छे से ना इस मसाले के साथ इस सिंघाड़े को दो तीन मिनट तक भूनेंगे ऐसे ही। तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हो, अगर आप इसे तरी वाला नहीं बनाना चाहते तो आप जैसे ये भुन रहा है ना, बस यहीं पे धनिया पत्ती डालिए इसके अंदर और थोड़ा सा गरम मसाला डालिए और इसे सूखी सब्जी के रूप में आप ऐसे भी खा सकते हो। ठीक है, यहाँ थोड़ा सा मैं नमक ऐड कर रही हूँ इसमें आधी चम्मच, और थोड़ा सा ये अमचूर पाउडर खटास के लिए। वैसे तो मैंने इसमें टमाटर डाले ही हैं, लेकिन फिर भी जैसे हाइब्रिड टमाटर होता है तो वो खट्टा कम होता है, तो फिर इसलिए अमचूर पाउडर डाल दिया। ठीक है, तो यहाँ पर बस इसे दो तीन मिनट भून लीजिए इसी तरीके से आप इसे सर्व कर सकते हो। लेकिन अगर आप इसे तरी वाला बनाना चाहते हो, रोटी के साथ सर्व करना चाहते हो, तो आप यहाँ पर फिर देखिए इस तरीके से भून लिया है मैंने अच्छे से, तो आप इसमें ऐड कर सकते हो पानी। यहाँ पे मैं एक से डेढ़ गिलास पानी इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। देखिए क्योंकि मुझे थोड़ा तरी वाला चाहिए था, रोटी के साथ सर्व करना है, तो मैं यहाँ पे इसे थोड़ा तरी वाला बना रही हूँ। एक से डेढ़ गिलास पानी ऐड करने के बाद अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और उसके बाद इसे थोड़ा हाई फ्लेम पे दो बॉयल ले लेंगे और उसके बाद सिम गैस पे दो तीन मिनट के लिए, पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। तो बहुत ही शानदार सब्ज़ी आपकी तैयार हो जाएगी और आप इसे सर्व कर सकते हो रोटी पराठे के साथ, चावल के साथ, ऐसे भी खा सकते हो जैसे आपको पसंद हो। तो बहुत अच्छी रेसिपी है, बहुत बढ़िया है और सीजनल चीज़ें हैं, ये ज़रूर खानी चाहिए।
और बनानी चाहिए। तो देखिए इस तरीके से ये पक रही है, बॉयल आ चुका है। अगर वीडियो पसंद आ रहा है आपको तो ज़रूर लाइक करना, शेयर, सब्सक्राइब करना, चैनल को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना। देखिए ये पक गई है, पाँच मिनट यहाँ पे सिमर गैस पे पक चुकी है और हो गई है तैयार। इसमें आप डालिए धनिया पत्ती और सर्व कीजिए। तो अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब और ऐसी ही और अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बना के ज़रूर देखना। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी, मुझे बहुत टेस्टी लगती है। देसी घी में ही बनाना इसको तो और ज़्यादा बढ़िया टेस्टी लगेगी। तो देखिए कितनी बढ़िया रंगत आई है इसके अंदर। अगर आप इसमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च डाल दें शुरू में तो और अच्छा कलर आएगा। मैंने तो नॉर्मल रेड ही चिली में डाली है इसके अंदर और देखिए कितनी सुंदर लग रही है और बहुत ही बढ़िया है, टेस्टी है खाने में। तो ज़रूर बना के देखना। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। और जैसे मैंने कुछ कुछ सिंगाड़े साबुत रखे हैं, चाहे तो आप इसे काट भी सकते हो। मुझे कोई कोई पीस साबुत बढ़िया लग रहा था देखने में और खाने में भी अच्छा लग रहा था। बिल्कुल घुटी घुटी सब्जी भी नहीं अच्छी लगती। छोटे छोटे सिंगाड़े थे इसलिए मैंने इसे साबुत ही छोड़ दिया है और ये बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, बहुत ही बढ़िया और टेस्टी लगे सबको। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट रेसिपी की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।